ऑलराइट, लास्ट क्लास में हमने डिस्कस कर लिया था डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में बिल्कुल डिटेल में, और उनकी फील आने के बाद अब हम नेक्स्ट चलते हैं अनदर फिजिकल क्वांटिटीज़ जिनकी ज़रूरत पड़ेगी आपको मोशन इन स्ट्रेट लाइन को पढ़ने के लिए। uh, किसी भी बॉडी के स्ट्रेट लाइन मोशन को परफेक्टली डिफाइन करने के लिए, उसके बारे में सब कुछ जानने के लिए। और अब हम बात करते हैं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बाद स्पीड और वेलोसिटी की, ठीक है। तो अब हम बात करने जा रहे हैं स्पीड और एक साइड हम बात करेंगे वेलोसिटीज़ की। अगर आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट समझ में आ गए हैं तो स्पीड और वेलोसिटी भी समझ में आ जाएंगे, कोई ज़्यादा डिफ़िकल्ट चीज़ ये आपके पास नहीं रहेगी, ठीक है। ओके, देखते हैं स्पीड क्या है। ये जनरल सा वर्ड है जो आप डेली लाइफ में भी सुनते आ रहे हैं कि एक वो ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चल रही थी, वो कम स्पीड से चल रही थी, ऐसे बोलते हैं ना हम, वो ज़्यादा स्पीड से चल रहा था, वो कम स्पीड से चल रहा था, तो इस तरीके से हम बोलते हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझते हैं कि हम कैसे किस चीज़ को बोलते हैं कि कौन ज़्यादा फास्ट चल रहा है, कौन ज़्यादा स्पीड से चल रहा है, कौन कम स्पीड से चल रहा है। तो मान लो ये आपके पास आपके दो क्लासमेट हैं जिनके बीच में एक सौ मीटर की रेस होती है, ठीक है, सौ मीटर की रेस होती है। आप यहाँ से एक स्टॉप वॉच स्टार्ट करते हैं, स्टॉप वॉच में स्टार्टिंग में ज़ीरो है तो ज़ीरो पे ये दोनों इधर है, ठीक है। जैसे आपने ये भागते हैं स्टॉप वॉच उसी टाइम पे चालू कर देते हैं और आप देखते हैं कि ए यहाँ तक पहुँचने में, मतलब कि सौ मीटर का डिस्टेंस कवर करने में ये लगाता है आपके पास ग्यारह सेकंड, और जो बी है आपके पास वही डिस्टेंस ट्रेवल करने में सौ मीटर का वही डिस्टेंस ट्रेवल करने में लगाता है आपके पास दस सेकंड, ठीक है। ए को लगा, ए को मान लेते हैं पंद्रह सेकंड और बी लगाता है आपके पास मान लो दस सेकंड, ठीक है। तो आप किसको बोलेंगे कि वो ज़्यादा स्पीड से भागा होगा? डेली लाइफ का एक्सपीरियंस है, कुछ भी और कुछ मत देखो। आप क्या बोलते हो, जिसने टाइम कम लिया कोई डिस्टेंस कवर करने में, कोई पर्टिकुलर फिक्स डिस्टेंस कवर करने में जो कम टाइम ले रहा है वो आपके पास ज़्यादा फास्ट है, ठीक है। तो एक डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम लिया जा रहा है उससे आपको स्पीड का पता चल रहा है, ठीक है। तो आप क्या बोलते हैं, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर करने में जो टाइम लिया जा रहा है उससे स्पीड का पता चलता है। तो आपने एक चीज़ और ऑब्जर्व करी, जो डिस्टेंस को कवर करने में टाइम कम लेगा उसकी स्पीड ज़्यादा होगी, जो आपके पास डिस्टेंस कवर करने में टाइम ज़्यादा लेगा उसकी स्पीड आपके पास कम होगी, ठीक है। ये आप खुद ही बोल रहे हैं, जिसने टाइम ज़्यादा लिया वो स्लो है, जिसने टाइम कम लिया वो फास्ट है, ठीक है, पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर करने में। तो स्पीड क्या है, आप क्या चीज़ देख रहे हैं, कोई पर्टिकुलर डिस्टेंस कितने टाइम में कवर किया गया है, वो होती है आपके पास स्पीड। तो स्पीड तो एक्चुअली में कंसेप्ट क्या है ये, how fast a body is moving, how fast a body is covering a distance, कितना फास्ट कोई बॉडी एक डिस्टेंस को कवर कर रही है, ये तो वैसे कंसेप्ट है कि कितना फास्ट इसने डिस्टेंस को कवर करा वो उसकी स्पीड बताती है। जो ज़्यादा फास्ट करेगा वो ज़्यादा है आपके पास स्पीड वाला, जो कम फास्ट कर रहा है वो कम स्पीड वाला है। मेजरमेंट कैसे होएगी इसकी, आप कैसे इसको मेजर करेंगे, तो आप बोलते हैं देखिए स्पीड ज़्यादा टाइम कम, तो इन्वर्स रिलेशन है टाइम के साथ। तो आप बोलते हैं इसकी मेजरमेंट करने के लिए स्पीड को मैं मान लो वी से डिनोट करता हूँ, तो ये क्या होता है आपके पास डिस्टेंस कवर, क्या होता है, कोई पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम इंटरवल इसने लिया है, ठीक है, टाइम टेकन लिख लेते हैं। कोई पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम कोई बॉडी ले रही है वो उसकी स्पीड बताता है। तो डिस्टेंस कवर अपॉन में टाइम टेकन, ये आपके पास स्पीड का फॉर्मूला है, ठीक है। तो ये आप छोटी क्लास से भी पढ़ते आ रहे हैं। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला, सॉरी स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो टाइम तो एक स्केलर क्वांटिटी, डिस्टेंस एक स्केलर क्वांटिटी, तो आपके पास स्पीड जो है वो भी कैसी क्वांटिटी आपके पास स्केलर क्वांटिटी। स्पीड भी कैसी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी। यूनिट इसकी क्या रहेगी, ऊपर आपके पास डिस्टेंस लिखा है जिसकी यूनिट मीटर होती है, नीचे आपके पास टाइम लिखा है जिसकी यूनिट सेकंड होती है, तो यूनिट रही इसकी मीटर पर सेकंड, ठीक है। एसआई यूनिट ऑफ स्पीड कितनी है, मीटर पर सेकंड। कई बार बुक्स में आपके पास किलोमीटर पर आवर भी लिखा मिल सकता है, तो अगर किलोमीटर पर आवर है तो इसको आपको मीटर पर सेकंड में इन जनरल चेंज करना पड़ता है, ठीक है। मीटर पर सेकंड में आप छोटी क्लास से ही सीखते आ रहे हो, एक किलोमीटर में हज़ार मीटर और एक घंटे में आपके पास छत्तीस सौ सेकंड आप कर लिखते हैं, तो आप क्या कहते हैं इसको, दो बजे दस, दो अठारह, छत्तीस, तो आप फाइव बाई एटीन से किलोमीटर पर आवर में जो भी दे रखा है उसको पाँच बटे अठारह से गुणा करते हैं तो वो मीटर पर सेकंड में आपके पास कन्वर्ट हो जाता है। तो कुछ नहीं, सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। तो distance upon time scalar quantity है, स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है। इसकी सारी वैल्यूज किस पे डिपेंड कर रही है, ये तो किसकी भाग है, डिस्टेंस अपॉन टाइम की भाग है। तो जैसा जैसा डिस्टेंस बिहेव करता था वैसा ही वैसा स्पीड आपके पास बिहेव करती है। तो आप बोलेंगे डिस्टेंस तो हरदम पॉजिटिव होता था, डिस्टेंस इज ऑलवेज पॉजिटिव, तो इसको देख के आप बोलेंगे speed will also be always positive. क्यों? टाइम तो कभी नेगेटिव होता ही नहीं, टाइम तो कभी पीछे जाता ही नहीं है भाई, टाइम जो निकल गया पीछे का वो वापस आता ही नहीं है कभी भी, है ना। ये तो पहले ही पॉजिटिव है। ऊपर वाली क्वांटिटी आप लास्ट लेक्चर में आप देख चुके हैं, डिस्टेंस तो हरदम पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव डिवाइडेड बाई पॉजिटिव आपके पास पॉजिटिव ही आएगा। तो स्पीड हरदम पॉजिटिव होती है, स्पीड में नेगेटिव का कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि नेगेटिव का कोई मतलब नहीं है तो मतलब यहाँ पे डायरेक्शन का कोई पंगा है ही नहीं, डायरेक्शन का पंगा नहीं है तो ये एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। स्केलर क्वांटिटीज में डायरेक्शन का पंगा नहीं होता, स्केलर क्वांटिटीज आपके पास पॉजिटिव, ये तो ये आपके पास पॉजिटिव रहेगी, ठीक है। ऑलराइट, और क्या बात करें, हाँ डिस्टेंस आपका हरदम greater than equal to zero होता था, distance is always greater than equal to zero, तो वही बात आप इसके लिए भी बोल सकते हैं, पॉजिटिव बोल लो या greater than equal to zero बोल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे डिस्टेंस का पंगा था सेम बिल्कुल इसका ऐसा पंगा, डिस्टेंस के अकॉर्डिंग ये आपके पास स्पीड चेंज होती है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं आपके पास वेलोसिटी की। तो स्पीड, डिस्टेंस, स्पीड पर एक बार फिर से आएंगे, एक बार थोड़ा सा वेलोसिटी और बता दूं और फिर आएंगे इस चीज़ पे, ठीक है। या फिर आपको पहले स्पीड ही बता देता हूँ, एक बार वेलोसिटी और देख लेते हैं ना, फिर आ जाएंगे स्पीड पे। ओके, तो हम वेलोसिटी की बात करते हैं। तो वेलोसिटी जैसे ये आपके पास distance cover upon time taken है, वेलोसिटी क्या बताता है आपको कि वो क्या बताता है, how fast a body is covering a distance, कितनी फास्ट एक बॉडी कोई डिस्टेंस को कवर कर रही है। ऐसे आपके पास वेलोसिटी क्या बताती है, वेलोसिटी आपके पास बताती है कि कितना फास्ट कोई बॉडी अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, ठीक है। वेलोसिटी क्या बताती है, how fast a body is changing its position, changing its position with respect to time. Time के रिस्पेक्ट में कितना फास्ट वो अपनी पोजीशन चेंज करनी है, यहाँ पर भी विद रिस्पेक्ट टू टाइम आएगा, टाइम के रिस्पेक्ट में देख रहे हो आप चेंज को, ठीक है। टाइम भी, टाइम बीतने के साथ वो कितना फास्टली अपना कोई डिस्टेंस कवर कर रही है, कितना फास्टली अपना पोजीशन चेंज कर रही है। Change in position, position change, position में चेंज तो डिस्प्लेसमेंट होता था, तो वेलोसिटी को मेजर कैसे करते हैं, इसको भी वी से ही डिनोट कर रहा हूँ मैं, वेलोसिटी, ठीक है। तो ये आपके पास क्या आएगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, ये क्या आएगा आपके पास, change in position, change in position divided by कितना उसने टाइम लिया, divided by time taken. Change in position को आप डिस्प्लेसमेंट भी बोलते हैं, तो इसकी जगह आप डिस्प्लेसमेंट भी लिख सकते हैं, divided by time taken, divided by time taken. तो ये बनता है आपके पास वेलोसिटी का फॉर्मूला। वेलोसिटी डिपेंड कर रही है टाइम और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम पे, तो डिस्प्लेसमेंट जैसे जैसे बिहेव करेगी वैसे ही आपके पास वेलोसिटी बिहेव करेगी। सॉरी, जैसे डिस्प्लेसमेंट के पास डायरेक्शन होती थी वैसे ही वेलोसिटी के पास भी डायरेक्शन होती है। तो ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसके पास डायरेक्शन है, इसकी डायरेक्शन वही रहेगी, इसकी डायरेक्शन वही रहेगी जो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन होएगी, क्योंकि ये डायरेक्शन तो इसको यही दे रहा है ना फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, तो इसकी डायरेक्शन वही रहेगी जो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन रहेगी।
सॉरी, तो वेलोसिटी को जनरली एक वेक्टर का साइन लगा के दिखा देते हैं ऊपर। वेक्टर क्वांटिटीज को ऐसे दिखाया जाता है, नाम लिखा और ऊपर एरो लगा दी, तो इसको पढ़ा जाएगा वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी। अगर वी के ऊपर एरो नहीं लगाता तो वो स्पीड लिखी हुई है, वी के ऊपर एरो लगा दिया तो वो वेलोसिटी लिखी हुई है, ठीक है, ओके। तो आपके पास इसका फॉर्मूला बनता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। डिस्प्लेसमेंट भी वेक्टर थी, उसके ऊपर भी मैंने एरो लगा दी, ठीक है। होगी चालू भाई खांसी, ठीक है। ये आपके पास वेलोसिटी आया, क्या है, चेंज इन पोजीशन, कितनी फास्ट कोई अपनी पोजीशन चेंज कर रही है बॉडी, ये क्या बताता है आपको, वेलोसिटी। चलिए आगे देखते हैं कुछ एक दो चीजें और, फिर आएंगे इस पे। जैसे इसके कुछ एग्जाम्पल अगर हम करें तो वैसा ही है जैसा उधर था, मैं बस जस्ट जल्दी जल्दी आपको बता देता हूँ। जैसे घड़ी है, फिर से तीन बजे हुए थे, ठीक है, तीन पीएम से तीन पंद्रह एएम हो गए, पीएम ही हो गए, ठीक है। तो आपसे पूछा इस टाइम पर स्पीड बता दो, इतना टाइम होने के बाद, और वेलोसिटी बता दो, ठीक है, किसकी, मिनट हैंड की। किसकी बतानी है, मिनट हैंड की। मेरे को इस टाइम पे हर रोज़ खांसी उठती है भाई, क्या बताएं। कितने बजे अभी पता है आपको, ये बज गए हैं रात के बारह, साढ़े बारह हो गए हैं। हम्म, चलिए देखते हैं, अभी मतलब रियल टाइम बता रहा हूँ, घड़ी वाला नहीं, ठीक है, ओके। ये आपके पास फिर से <clears throat> सपोज करो फाइव सेंटीमीटर दे रखी है मिनट हैंड की, तो आपको स्पीड निकालनी है। स्पीड का फॉर्मूला बोलेंगे आप, it is the distance cover divided by time taken, ठीक है। <clears throat> डिस्टेंस अभी पता नहीं मेरे को, डी लिख लेता हूँ। तीन से सवा तीन होने में कितना टाइम बीतता है आपके पास, पंद्रह मिनट। टाइम पता है ना, तीन से सवा तीन, पंद्रह मिनट हुए भाई आपके पास, तो टाइम तो पंद्रह मिनट आपके पास, ठीक है। अब आपको डिस्टेंस ही है। लास्ट क्लास में ये डिस्टेंस हम निकाल चुके हैं, ठीक है। आप बोलते हैं पूरा सर्कल टू पाई आर का, और ये टू पाई आर का फोर्थ हिस्सा है, क्वाड्रेंट है। तो डिस्टेंस को आप लिखेंगे two pi r by four into में फिफ्टीन मिनट, ठीक है। मिनट को सेकंड में कर लेंगे, रेडियस को मीटर में कर लेंगे, तो टू इंटू में थ्री पॉइंट फोर जो जो डिस्टेंस है आर, फाइव सेंटीमीटर था, उसको मीटर में करेंगे divided by four into minute को सेकंड में करेंगे तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया, इसको सोल्व करेंगे ये आपके पास स्पीड आ जाएगी मीटर पर सेकंड में, ठीक है। ये ऊपर मीटर है, ये नीचे सेकंड है, तो मीटर पर सेकंड यूनिट आ गई आपके पास, ठीक है, दिखाने की जरूरत नहीं है। स्पीड आ गई। आपसे पूछा वेलोसिटी, वेलोसिटी वेलोसिटी <clears throat> जब पूछी जाएगी तो वेलोसिटी का फॉर्मूला आपके पास डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होएगा, मतलब change in position upon time taken. Time तो ये भी कितना ले रहा है, फिफ्टीन मिनट। डिस्प्लेसमेंट कितनी है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन देम, ये भी फाइव, ये भी फाइव, तो ये अंडर रूट आपके पास फाइव रूट टू आया था ना, तो ये आएगा five root two divided by fifteen, है ना। इसको मीटर में करेंगे तो ये आ जाएगा point zero five root two divided by पंद्रह गुना सिक्सटी, इसको सोल्व कर लेंगे, आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है, मीटर पर सेकेंड। तो इस तरीके से वेलोसिटी और स्पीड आ गई। सेम पंगा इधर भी है कि वेलोसिटी आपके पास नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है और जीरो भी हो सकती है according to displacement. Displacement positive तो वेलोसिटी पॉजिटिव, डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव तो वेलोसिटी नेगेटिव, डिस्प्लेसमेंट जीरो तो वेलोसिटी भी जीरो, ठीक है। जैसे जैसे डिस्प्लेसमेंट वेरी करेगा वैसे वैसे वेलोसिटी आपके पास वेरी कर सकती है, ठीक है। <coughs> जैसे उधर डिस्टेंस हरदम डिस्प्लेसमेंट से छोटा होता था, सॉरी बड़ा होता था, वैसे ही इधर आपके पास वेलोसिटी जो है it is always less than equal to speed. ये बराबर एक ही कंडीशन में होएगी जब बॉडी स्ट्रेट लाइन में चल रही हो विदाउट चेंजिंग इट्स डायरेक्शन। वही सारी चीज़ें, किसी ने पुराना लेक्चर देखा तो मैं उसी से रिलेट कर रहा हूँ। विदाउट चेंजिंग इट्स डायरेक्शन, बिना डायरेक्शन चेंज करे अगर बॉडी कोई स्ट्रेट लाइन में चलती है तो ये इक्वल वाली कंडीशन तभी आएगी, स्पीड तभी आपके पास वेलोसिटी के बराबर होएगी, अदरवाइज वेलोसिटी के बराबर नहीं होएगी, हरदम छोटी ही रहेगी आपके पास, ठीक है। अगर वही बॉडी पूरा घूम फिर के वही आ गई तो इसकी डिस्प्लेसमेंट भी जीरो है तो इसकी वेलोसिटी भी जीरो होएगी आपके पास। ध्यान दीजिएगा, डिस्प्लेसमेंट भी जीरो, वेलोसिटी भी जीरो, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट पर ही वेलोसिटी आपके पास डिपेंड कर रही है, ठीक है। तो ये था आपके पास वेलोसिटी और स्पीड का जनरल सा इंट्रोडक्शन। अब थोड़ा सा आगे और चलते हैं कि एक्चुअली में ये हम जो क्या निकाल रहे थे, ये हम निकाल रहे थे एवरेज स्पीड, ठीक है। ये हम क्या निकाल रहे थे, एवरेज स्पीड। तो एक बार इस पे बात करते हैं कि ये एवरेज स्पीड होती क्या है या एवरेज वेलोसिटी होती क्या है। तो देखते हैं, पहले बात करता हूँ मैं वेलोसिटी को अब बाद में लूँगा, पहले मैं स्पीड पे बात करता हूँ सारी। तो मैं बोलता हूँ एवरेज स्पीड किसको बोलते हैं, एवरेज स्पीड।
ओके, ये जो एवरेज निकालना होता है ना, इसको समझते हैं कि एवरेज क्या होता है आपके पास। पहली बात आपको थोड़ा सा मैं एक बार एग्जांपल देता हूँ। मान लो आप अपने स्कूल से, सॉरी, आप अपने होम से स्कूल तक जाते हैं, ठीक है। आपके पास यहाँ से बस से आप जा रहे हैं, बस कभी इधर गई किसी बच्चे को लेने, कभी इधर गई, कभी इधर गई, कभी इधर गई, कभी इधर गई, कभी रुकी भी होगी, कभी चली भी होगी, और फिर यहाँ तक स्कूल तक आते हैं, ठीक है। स्कूल में आने के बाद आपसे मैंने पूछा कि बस किस स्पीड से चली आई थी, बस की स्पीड कितनी थी। आप क्या करते हैं मेरे को, आप <clears throat> मेरे को कभी ऐसा नहीं बताएंगे कि भाई आप बस एक जगह पे ब्रेकर पे रुकी थी, वहाँ पे तो ज़ीरो स्पीड हो गई थी, एक बच्चे को उठाने रुकी थी वहाँ पर भी ज़ीरो हो गई थी, एक जगह पे तो अस्सी की स्पीड से चल रही थी, एक जगह साठ की स्पीड से चल रही थी, ऐसा कभी नहीं बताएंगे। आप मेरे को एक वैल्यू बताते हैं कि भाई हम पचास किलोमीटर की स्पीड से भगा के लेके आए हैं, है ना, पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भगा के लेके आए हैं, ऐसा मेरे को एक वैल्यू बताएंगे। तो वो वैल्यू आप जो बताते हैं, क्योंकि हालांकि बस रुकी भी थी, कभी तेज़ भी चली थी, कभी आपके पास धीरे भी चली थी, तो बस अलग-अलग स्पीड से चल रही थी आपके पास, पर आप मेरे को आने के बाद एक ही स्पीड बता रहे हो, उस स्पीड को बोलते हैं एवरेज स्पीड। उसको क्या बोलते हैं? Average speed. <clears throat> तो आपने ये कैसे निकाली होगी? आप क्या करते हैं, घर से स्कूल तक का टोटल डिस्टेंस देखते हैं, आपको कोई मतलब नहीं, बस रुकी तेज चली कुछ नहीं, कोई मतलब नहीं। आपने निकाला टोटल डिस्टेंस, आपने घर से स्कूल तक देखा कि मेरे को इतना टाइम लगा है, तीस मिनट चालीस मिनट इतनी, तो आप दोनों को भाग करते हैं। स्कूल है आपके पास पचास किलोमीटर, लगी है आपको पच्चीस मिनट, तो आप बोलेंगे पचास बटे पच्चीस that is equal to two kilometre per minute, है ना। आवर में करें तो आवर में कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके से आप मेरे को जो स्पीड बताते हैं वो कैसे बताते हैं, फॉर्मूला क्या है, total distance upon total time. Okay, अब इसका मतलब क्या है, ये जो आपने स्पीड बताई है, जो एवरेज निकाल के मेरे को स्पीड बताई है, इसका मतलब क्या है ये समझते हैं हम, ठीक है। इसका मतलब मैं आपको बताता हूँ होता क्या है। देखिए एवरेज आप क्लासेस में मार्क्स भी निकालते हैं, जैसे कॉलेज में आप जाते हैं तो वहाँ पर जैसे अगर तीन साल का कॉलेज है और सेमेस्टर सिस्टम है तो हर साल दो बार आपके पेपर हो रहे हैं और बहुत सारे सब्जेक्ट आपके रहते हैं, तो इस तरीके से तीन साल में आपके छः बार पेपर हो गए, हर साल दो दो करके, और <clears throat> बहुत सारे सब्जेक्ट आपके पास हो गए। पर जब लास्ट में एक डिग्री बन के आती है आपके पास तो उसमें आपकी एक परसेंटेज लिखी रहती है कि आपके सिक्सटी परसेंट आए हैं या सेवेंटी आए हैं, सिक्सटी फाइव आए हैं, कितने भी आए हैं।
तो कभी भी आपका इंटरव्यू वगैरह कहीं पे होगा, कहीं आपसे वो परसेंटेज पूछी जाती है, तो आप कभी भी ऐसा नहीं बताते कि भाई मेरे आ, उस सेमेस्टर में इतने आए थे, उस सेमेस्टर में इतने आए थे, इस सेमेस्टर में इतने आए थे, उस सब्जेक्ट में इतने आए थे, ऐसा कभी नहीं बताते। आप जस्ट एक ही वैल्यू उसको बताते, मेरे आए हैं कुल मिलाकर सिक्सटी परसेंट। ठीक है, <clears throat> जो आपने सिक्सटी परसेंट बताए हैं, इसको सुनकर इंटरव्यूअर जो भी जिसको भी बता रहे हैं उसके दिमाग में क्या जाता है पता है? उसके दिमाग में ये जाता है कि ये वो बच्चा है, अगर ये वो बच्चा है जिसके हर सेम में सिक्सटी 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 आए, तो ये आपको उस बच्चे से इक्वेट कर देते हैं जिसके हर सेम में सिक्सटी आए हैं। तो उससे क्या होता है, आपके अगर हर सेम में आपको सिक्सटी लगा के चलूँ तब भी, भी आपकी लास्ट में सिक्सटी ही बननी है। चाहे आपकी एक बार कभी अस्सी आई हो, कभी नब्बे आई हो, तो कभी पचास चालीस भी आई हो, उनका एवरेज निकल के बेशक सिक्सटी बनाओ। तो वो अस्सी नब्बे सबको एक वैल्यू पर ले आते हैं कि भाई ये साठ परसेंट का बच्चा है, हर सेमेस्टर में इसके साठ परसेंट नंबर आए होंगे। <clears throat> तो वो एवरेज वैल्यू का मतलब ये होता है, ये वो वैल्यू होती है जो सारी इरेगुलर वैल्यू, जो जो अलग अलग वैल्यू थी उनको हटा के अगर ये वैल्यू रख दी जाए तो सेम रिजल्ट देती है। जितना आपने कभी अस्सी लिए, कभी चालीस लिए, कभी पचास लिए, कभी सत्तर लिए, वो सब मिला के टोटल साठ परसेंट बनी। अगर आप उन सब में साठ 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 लेते तब भी आपकी साठ ही परसेंट बननी थी। तो ये होता है एवरेज का फ़ायदा, ठीक है। तो एवरेज में आया तो यहाँ पर एवरेज स्पीड का क्या मतलब है, बस कभी सत्तर की से चली, बस कभी साठ की स्पीड से चली, तो बस कभी जीरो पे भी हुई, कभी तीस पे गई तो कभी पचास पे भी गई, इस तरीके से अलग अलग स्पीड से चल के आपके स्कूल में पहुंची। सॉरी भाई, तो बस इस तरीके से अलग अलग स्पीड से चल के आपके स्कूल में पहुंचती, ठीक है। तो <clears throat> एवरेज स्पीड आपने निकाल दी total distance upon total time करके। तो इस एवरेज स्पीड का क्या मतलब है, अभी ये सुनो, ये जितनी भी आएगी एवरेज स्पीड, मान लो एवरेज निकल के आई पचास, इसका मतलब क्या है, बस चाहे कहीं पे सत्तर से चली हो, कहीं रुकी भी हो, कहीं तीस से चली हो, कहीं से पचास से भी चली हो, अगर उन सबको हटा के बस को लगातार उस रास्ते पे इस एवरेज स्पीड से चला दिया जाए तो ये उतना ही टाइम लेगी स्कूल तक पहुंचने में जितना उसने अलग अलग स्पीड से लिया था। ये एवरेज का मतलब है। जैसे आपके सारे सेमेस्टर के मार्क्स हटा के, परसेंटेजेस हटा के अगर आपको लगातार सिक्सटी रख दिया जाए तो सिक्सटी परसेंट फाइनली बन जाते हैं। इसी तरीके से अगर कोई बॉडी इरेगुलरिटी से चल रही है और उसकी सारी अलग अलग स्पीड्स को हटा के एवरेज स्पीड से अगर उसको मूव करवा दिया जाए तो ये उतना ही टाइम लेगी उस डिस्टेंस को कवर करने में जितना वो अलग अलग वेलोसिटी से ले रही थी, ठीक है। तो इसको कैसे डिफाइन करेंगे, it is that speed With which with which sorry with which if a body moves it will take it will take same amount of time <coughs> in covering a distance which it has taken when it was moving with different speeds. ठीक है, <coughs> ये क्या बोलता है, ये वो स्पीड है जिससे अगर बॉडी को मूव करवा दिया जाए तो ये सेम अमाउंट ऑफ टाइम लेगी उस डिस्टेंस को कवर करने में जितना टाइम उसने which it has taken when it is moving with different speeds. जब ये अलग-अलग स्पीड से चल रही थी तब इसने जितना टाइम लिया एक डिस्टेंस को कवर करने में, उसी डिस्टेंस को कवर करने में अगर इस स्पीड से चला दिया जाए इसको तो ये सेम टाइम आपके पास लेगी। लगातार चलाना, रोकना नहीं कहीं पे। तो मैं एक एग्जांपल से इसको बताता हूँ आपको, ठीक है, एक एग्जांपल से इस चीज़ को देखते हैं। तो भैया आपके पास <coughs> ठीक है, एग्जांपल से इस चीज़ को समझते हैं। मान लो ए से बी तक जाना है और एक आपके पास गाड़ी चलती है इधर, ये सपोज करो आपके पास स्टार्टिंग में चल रही है तीस मीटर पर सेकंड से, फिर ये चलती है आपके पास चालीस मीटर पर सेकंड से, और फिर ये चलती है आपके पास <clears throat> सत्तर मीटर पर सेकंड से, फिर ये आपके पास चलती है दस मीटर पर सेकंड से, इस तरीके से चलती है, ठीक है। <coughs> इसने टोटल डिस्टेंस कवर किया मान लो पचास किलोमीटर, ठीक है, कितना ट्रैवल किया पचास किलोमीटर। पचास किलोमीटर को मैं लिख लेता हूँ पचास हज़ार मीटर, मीटर में कर लेता हूँ मैं कैलकुलेशंस, ठीक है। तो इसने टोटल किया पचास हज़ार मीटर और इसने इसको कवर करने में टाइम लिया कितना, ये इसका टाइम निकालना पड़ेगा एक्चुअली में हमको कि कितना ये टाइम ले रहा है इतनी इतनी स्पीड से चलने में, ठीक है। तो उसके लिए डिस्टेंस पता होना चाहिए पर हमको नहीं पता। तो मैंने मान लिया इसने टाइम लिया ये पचास हज़ार, मतलब कि पचास किलोमीटर ट्रैवल करने में लगभग एक घंटा ले लेते हैं, ठीक है। तो एक घंटा मतलब कि आपके पास सिक्सटी मिनट इसने ले ली, या एक घंटा मतलब छत्तीस सौ सेकेंड इसने ले ली।
<clears throat> इतना टाइम लगा। ऑल राइट, निकालता हूँ एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या, आपके पास टोटल डिस्टेंस अपॉन में टाइम टेकन, ठीक है। एवरेज स्पीड ऐसे निकलती है, total distance upon time taken. तो <clears throat> टोटल डिस्टेंस कितना आपके पास, पचास हज़ार मीटर, पचास हज़ार मीटर। टाइम टेकन आपके पास छत्तीस सौ सेकेंड। ये आपके पास आता है आपके पास five hundred by thirty six. Time ऐसा ले लेता हूँ कि ये कट जाए आपके पास, है ना, तो मैं पाँच हज़ार सेकेंड ले लेता हूँ, ठीक है, पाँच हज़ार सेकेंड। तो टाइम टेकन मैं ले लेता हूँ पाँच हज़ार सेकेंड, तो ये आपके पास आ जाए फिफ्टी मीटर पर सेकेंड निकल के आया, ठीक है। टाइम मतलब ऐसा ले लिया मैंने कि कट सके, आपको कुछ चीज़ एक्सप्लेन करनी है। तो आप ए से बी तक पहुँचे, बस कभी तीस से चली, कभी चालीस से, कभी सत्तर से, कभी दस से, अलग-अलग स्पीड से आपके पास चल रही है। आप यहाँ बी पर पहुँचते हैं, आपसे मैंने पूछा कि किस स्पीड से आए हो, तो आप मेरे को एवरेज स्पीड बताते हो, total distance divided by total time करके कि मैं तो फिफ्टी मीटर पर सेकेंड से आया हूँ, ठीक है, <clears throat> फिफ्टी मीटर पर सेकेंड से आया हूँ। तो अब इसका मतलब क्या है पता है कि ए से बी तक, ए से बी तक इसको लगातार एवरेज स्पीड 50 मीटर पर सेकंड से मूव करवा दो, तो ये वो 5000 मीटर का डिस्टेंस, 50,000 मीटर का डिस्टेंस उतने ही ट्रैवल में, टाइम में ट्रैवल करेगा जितना ये अलग-अलग स्पीड से ट्रैवल कर रहा था। निकाल लो भाई, आपके पास डिस्टेंस पता है, आपको स्पीड पता है, तो टाइम क्या होएगा आपके पास, distance upon speed, distance upon speed आ गया 5000 सेकेंड। तो यही तो मतलब है आपका जस्ट उल्टा है ना, उतना ही टाइम लिया इसने। तो आपके बेशक बॉडी अलग-अलग स्पीड से चल रही हो, एवरेज निकाल के आप वो वेलोसिटी निकाल देते हो कि अगर इस वेलोसिटी से इसको लगातार चला दिया जाए तो उतना ही टाइम लेगा ये उस डिस्टेंस को कवर करने में जितना ये अलग-अलग वेलोसिटी से ले रहा था। तो एक वैल्यू पता चल गई आपको कि एवरेज सा ये इतनी स्पीड से चल के आपके पास आया है, ठीक है, निकला है ना भाई। पहले अलग-अलग से भी उतना ही टाइम लिया इसने, अब ये आपके पास एक ही वेलोसिटी से चला दिया तब भी उतना ले रहा है, तो इस एक वेलोसिटी को उसका मैं क्या बोल दूंगा, एवरेज वेलोसिटी। ये कुछ ऐसा है, मैं आपको समझाता हूँ इस चीज़ को और थोड़ा सा। टेंथ क्लास में, <clears throat> टेंथ क्लास की बात करता हूँ, आपने सबने रेजिस्टेंसेस पढ़े, ठीक है, ऐसे रेजिस्टेंसेस की सीरीज या पैरेलल कॉम्बिनेशन आपने पढ़ी है, ठीक है। ये रेजिस्टेंस आर वन होता था, ये are to होता था, ये आर थ्री होता था, ठीक है। आप क्या बोलते थे, यहाँ से मैं एक आर एस निकालता हूँ जो कि बराबर होता है R one plus R two plus R three के, ऐसे निकालते थे सीरीज में, डायरेक्ट रेजिस्टेंस ही जुड़ते थे, है ना।
सॉरी, सीरीज में डायरेक्ट रेजिस्टेंस जुड़ते थे तो इसका मतलब पता है क्या होता था आपके पास? आप बोलते थे इस सर्किट में ये तीनों रेजिस्टेंस हटा के मैं अगर अकेला आर एस मतलब इतने तीनों के सम के बराबर एक अकेला रेजिस्टेंस लगा देता हूँ तो बैटरी उतना ही करंट देगी जितना कि इन तीनों को मिल रहा था। <clears throat> ये तीनों मिलके जितना करंट इससे खींच रहे थे बैटरी से, इन तीनों को हटा के अगर मैं आर एस के बराबर एक रेजिस्टेंस लगा देता हूँ तो ये उतना ही करंट आपके पास लेगी। तो कुछ ऐसा ही इधर है, इन तीनों को लगाओ डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटीज। जब ये डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटी से चल के कोई डिस्टेंस किसी टाइम में कवर कर रहे थे तो इन तीनों सबको हटा के अगर मैं इनको एक वेलोसिटी दे देता हूँ जो उतना ही टाइम ले रही है उस डिस्टेंस को कवर करने में, तो उस वेलोसिटी को मैं इन सब की एवरेज वैल्यू बोलूँगा। वहाँ पर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता था, यहाँ पर वो एवरेज वैल्यू है। तो अलग अलग वेलोसिटीज़ को हटा के एक वेलोसिटी लगा दो, वो वेलोसिटी उतना ही टाइम लेगी, यहाँ पर <clears throat> उतना ही करंट लेता था, यहाँ पे उतना ही टाइम लेगी जितना कि आपके पास वे सब मिलकर ले रहे थे। इसको बोलते हैं एवरेज वैल्यू। एवरेज वैल्यू का फॉर्मूला आपके पास जस्ट है, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला जस्ट है आपके पास, total distance upon total time, और कोई फॉर्मूला नहीं है। आपको हरदम टोटल डिस्टेंस निकालना होगा divided by total time taken आपको निकालना होगा, ठीक है। ओके, इसी पे थोड़ा सा आगे हम डिस्कशन बढ़ाते हैं। ये मैं देख लेता हूँ स्पेस बचा या नहीं। राइट, एवरेज स्पीड के बाद अब हम बात कर रहे हैं एवरेज वेलोसिटी के बारे में, <clears throat> ठीक है। तो एवरेज वेलोसिटी, एवरेज स्पीड के बाद हम बात कर रहे हैं एवरेज वेलोसिटी के बारे में, ठीक। तो जैसे एवरेज स्पीड थी कुछ कुछ एवरेज वेलोसिटी भी, वैसे एवरेज स्पीड क्या थी, एक ही फॉर्मूला था उसका, total distance upon total time, ठीक है। यहाँ पर एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है आपके पास, टोटल डिस्प्लेसमेंट, टोटल क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट तो डिस्प्लेसमेंट ही होती है ना, तो डिस्प्लेसमेंट लिख लो, टोटल तो इसमें कुछ रहता ही नहीं आपके पास, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम टेकन, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम टेकन। तो आपको डिस्प्लेसमेंट निकालनी है डिवाइडेड बाई टाइम टेकन, तो चेंज इन पोजीशन और उसमें कितना टाइम लग रहा है ये निकालना है, तो वो आपके पास एवरेज वेलोसिटी हो जाएगी। अब इसका मतलब समझते हैं कि एवरेज वेलोसिटी का क्या हुआ, तो समझ में आ गया हमको शायद, है ना, कि डिफरेंट डिफरेंट वेलो स्पीड से अगर बॉडी चली थी तो उन स्पीड्स को हटा के किसी एक, एक स्पीड से अगर उसको चला दिया जाए तो वो जितना उतना ही टाइम अगर ले उस डिस्टेंस को कवर करने में, तो उस स्पीड को उसकी एवरेज स्पीड बोला जाता था, है ना। तो यहाँ पर क्या है आपके पास, <clears throat> मान लो मान लो आपके पास दिल्ली से मुंबई जाना है, ठीक है, दिल्ली से मुंबई। अगर आपके पास ऐसा ऐसा कुछ ट्रैक हो इस तरीके से दिल्ली से मुंबई जाने का, दिल्ली से मुंबई जाने का अलग अलग ट्रैक है, और ये डिस्टेंस मान लो पड़ता है आपके पास तीन हज़ार किलोमीटर, सपोज करो, ठीक है, और लगते हैं आपके पास बारह घंटे। तो कई बार आपके पास ट्रेन फास्ट चलेगी, स्लो चलेगी, किसी स्टेशन पे रुकेगी भी, और डिफरेंट डिफरेंट स्पीड से आपके चलने के बाद मुंबई पहुंचती है, ठीक है। उस टाइम पे मैं आपसे एवरेज स्पीड पूछता हूँ कि किस स्पीड से आपके पास ट्रेन आई है, तो आप total distance upon total time करके मेरे को क्या बता देते हैं, एवरेज स्पीड। तो इसका क्या मतलब होता है, ये जितना भी आएगा, अगर पूरे रास्ते, पूरे रास्ते ट्रेन को इस स्पीड से चला दिया जाता, सॉरी, अगर पूरे रास्ते ट्रेन को इस स्पीड से चला दिया जाता तो ये बारह घंटे ही लेती आपके पास इस डिस्टेंस को कवर करने में, ठीक है। अब वेलोसिटी को समझो, वेलोसिटी क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। दिल्ली से मुंबई ट्रेन गई है, दिल्ली से मुंबई ट्रेन गई है, तो आपको डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम वेलोसिटी निकालना है। तो आपसे उधर पूछा जाए वेलोसिटी, तो आप बताएंगे डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को सीधा सीधा ले जाकर मिला दो। इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को सीधा सीधा मिला के ले जाओ, इसको बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। तो आप जो भी वैल्यू बताएंगे वेलोसिटी का, उसका मतलब क्या है, अगर उस स्पीड से, जितनी आपने एवरेज वेलोसिटी बताई, अगर उस स्पीड से बॉडी को शॉर्टेस्ट पाथ के अलोंग, उन दो पॉइंट्स के बीच में शॉर्टेस्ट पाथ के अलोंग मूव करवा दिया जाए, तो ये उतना ही टाइम लेगी जितना ये आपके पास पहले इस पाथ से ले रही थी, ठीक है। तो डेफिनेटली आपके पास ये छोटा पाथ है तब भी उतना ही टाइम ले रही है, ये आपके पास बड़ा पाथ था तब भी उतना ही टाइम ले रही है, तो डेफिनेटली इस पाथ पे ये स्लो चली होगी, स्लो चली होगी तो एवरेज वेलोसिटी आपके पास हरदम एवरेज स्पीड से कम रहती है, ठीक है। <clears throat> हरदम मतलब बराबर भी हो सकती है अगर एक ही पाथ है तो, सिंपल आपके पास स्ट्रेट लाइन है तो average speed is always greater than average velocity, क्योंकि ये छोटे पाथ पर भी ज़्यादा टाइम ले रहा है ना, उतना ही टाइम ले रहा है जितना उसने बड़े पाथ पर लिया है। <clears throat> तो एवरेज वेलोसिटी को कैसे डिफाइन करोगे, it is the that velocity, it is that velocity if a body moves with this velocity, uh, between the shortest, uh, shortest path between the bodies, it will take, if it will take the same amount of time as that by the body, body on the actual path, तो आप बोलेंगे कि ये आपके पास एवरेज वेलोसिटी है। एवरेज वेलोसिटी में आपको शॉर्टेस्ट पाथ पे मूव करवाना है। फिर से मैं पिछला एग्जांपल लेता हूँ, लेकिन की जरूरत नहीं है, वैसे आपको बुक में मिल जाएगा। हमने ए और बी दो पॉइंट लिए थे शायद घर से स्कूल तक का। इसमें मैंने बोला ये कभी आपके पास है थर्टी मीटर पर सेकंड से, कभी आपके पास फोर्टी मीटर पर सेकंड से, कभी सेवेंटी मीटर पर सेकंड से। अभी तो मैंने सेम ही दिखा दिया। तो ये मान लो कभी ये इधर जाता है तीस मीटर पर सेकंड से, कभी उधर जाता है चालीस मीटर पर सेकंड से, कभी इधर आता है आपके पास सत्तर मीटर पर सेकंड से, कभी इधर जाता है दस मीटर पर सेकंड से, कभी इधर आता है दो मीटर पर सेकंड से, तो कभी इधर चला जाता है सौ मीटर पर सेकंड से। इस तरीके से अलग अलग टाइम ले रहा था, ठीक है। और इसने यहाँ से टोटल डिस्टेंस अभी भी आपके पास पचास हज़ार मीटर है, और टोटल डिस्टेंस और टोटल टाइम आपके पास एक्चुअल पाथ बता रहा हूँ मैं, एक्चुअल पाथ, <clears throat> ठीक है, जो एक्चुअली ये चल के आए यहाँ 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 ऐसा। टोटल टाइम आपके पास इसने कुछ लिया होगा, मैंने ये मेजर करा है पचास हज़ार मीटर, ठीक है। टोटल टाइम मान लो इसने पाँच हज़ार सेकेंड ली है, तो आपके पास अगर मैं स्पीड पूछता हूँ तो स्पीड आप total distance upon total time पचास मीटर पर सेकेंड निकाल देंगे। स्पीड तो पिछली बार की तरह होगी, पर अगर मैं आपसे वेलोसिटी पूछता हूँ, वेलोसिटी, तो आप ये डिस्टेंस यूज़ नहीं करेंगे, ये तो एक्चुअल पाथ था। आप यूज़ करेंगे ए से बी के बीच का छोटा डिस्टेंस। अब ये हमको अभी नहीं पता है कि कितना है, पर ए से बी तक का छोटा डिस्टेंस ये यूज़ करेगा। तो ये छोटा डिस्टेंस तो इस पचास हज़ार से तो कम ही होगा, तो ये छोटा डिस्टेंस इस पचास हज़ार से कम ही होगा। मान लो ये आपके पास है सिर्फ तीस हज़ार, मैं मान के चल रहा हूँ। अगर ये <clears throat> time तो उतना ही लगा है, उतना ही टाइम इंटरवल देना है इसको, पाँच हज़ार डिवाइड कट गया आपके पास, तो ये आया जस्ट आपके पास थर्टी मीटर पर सेकेंड। तो ये इसकी एवरेज वेलोसिटी है। इसका मतलब क्या है, अगर इसको तीस मीटर पर सेकेंड की स्पीड से इस छोटे पाथ के बीच में मूव करवा दिया जाता है इन दोनों बॉडीज़ के बीच में, तो ये उतना ही टाइम लेता जितना वो एक्चुअली ले रहा था आपके पास अलग अलग वेलोसिटी से चल के आपके पास, है ना। तो ये होता है आपके पास एवरेज वेलोसिटी। फॉर्मूला क्या है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम।